किसान नाली में बहा रहे लसुन, मंडी में नहीं मिल रहा फसल का सही बाओ, लाकत निकालने में आ रही दिक्कत, नमस्कार, देखिए नीमच की विशेश खबर नीमच जीले का एक वीडियो सोसल मीडिया पर वाइरल हो रहा है, किसान लसुन से भरी बोरियों को भरते नाले में बहा रहा है, दरसल नीमच मंदसोर जीले में बड़े पेमाने पर लसुन की खेती की जाती है, लेकिन किसानों को मंटी में लसुन की अच्छे दाम नहीं मिल किसानों की फसल की लागत भी नहीं मिल पाती है नीमत जी लेके गाउं चोकान खेडा का वीडियो सोसल मीडिया पर वाइरल हो रहा है किसान दिनेश अहिर ने लगबग एक बिगे से उत्पादन की हुई 40 बोरी लसुन को पानी में बहाता दिखाई दे रहा है वहीं वीडियो वाइरल होने के बात में किसान से बात की गई किसान ने बताया कि उसने लगबग एक बिगा में लसुन की खेती की थी और आज लागत भी नहीं निकाल पा रहा है किसान को मंडी में ले जाकर लसुन बेचने के लिए भाड़ा भी महंगा पड़ रहा है ऐसे में नुकसान से परेशान होकर किसान ने गुस्से में अपनी सारी लसुन को पानी में बहा दिया एक और जहां सरकार किसानों की आय दोगुना करने की बात कर रही है दुसरी और धरातल पर किसान अभी भी परेशान है किसानों को लागत मुल्य भी फसल का नहीं मिल रहा है नीमच मंडी में लसुन के भाव 675 रुपई से 8500 रुपई क्विंटल तक अच्छी क्वालिटी की लसुन खरीदी जा रही है 4000 से 5000 रुपई मीडियम बेस्ट माल की लसुन खरीदी जा रही है किसान संबंदित खबरों के लिए देखते रहे हमारे साथ MP7 News